नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gyandeep Hindi YouTube channel पर। तो, तो रसोईया कर्मचारियों के लिए सरकार का एक और महत्वपूर्ण तोहफा, जहां रक्षाबंधन से पहले सरकार ने किया बड़ा ऐलान, जहां नियमितीकरण और वहीं मानदेय को में बढ़ोतरी को लेकर सरकार का बड़ा ऐलान, जहां सरकार ने रक्षाबंधन से पहले यह तोहफा रसोईया कर्मचारियों को दे दिया है, जहां लगातार रसोईया कर्मचारी अपनी मानदेय और वहीं नियमितीकरण को लेकर लगातार सरकार के समक्ष अपना ज्ञापन सौंप रहे थे। वहीं सरकार ने अब इस पर बड़ा एक्शन लेते हुए रक्षाबंधन से पहले रसोईया कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दे दिया है। जहां बात करें हिमाचल प्रदेश की मिड डे मील वर्कर्सों के लिए बहुत अच्छी खबर, जहां कैबिनेट ने मिड डे मील कार्मिकों का मानदेय और मनरेगा कार्मिकों की मजदूरी बढ़ाने को मंजूरी दे दी है। जहां बात करें हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिक्खू की अध्यक्षता में हुए हिमाचल कैबिनेट की बैठक में अहम फैसले लिए गए। कैबिनेट ने स्कूलों में सेवाएं दे रहे 1207 जलवाहकों को नियमितीकरण करने और वहीं उन्हें नियमितीकरण की मंजूरी को देने का ऐलान कर दिया है। इस निर्णय के अनुसार 31 मार्च 2023 और 23 सितंबर 2023 को 11 वर्ष पूर्ण करने वाले जलवाहकों को अब नियमित कर, कर दिया जाएगा। तो बहुत बड़ा ऐलान सरकार की तरफ से जलवाहकों को अब नियमित कर दिया जाएगा। और कैबिनेट में मध्याह्न भोजन एमडीएम के तहत स्कूलों में सेवारत रसोईया सह, सहायकों का मानदेय में पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी कर दी है। तो प्रतिमाह यहाँ पर पाँच सौ रुपये प्रतिमाह बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। उन्हें एक अप्रैल 2023 से पैंतीस सौ रुपये प्रतिमाह दिया जाता था, जो कि अब उन्हें चार हज़ार रुपये की धनराशि उनके अकाउंट में पहुंचाई जाएगी, जो कि अब से यह मानदेय बढ़ा हुआ उनके अकाउंट में पहुंचाया जाएगा। इससे करीबन बारह हज़ार से अधिक कुक कम हेल्पर्स लाभान्वित होने जा रहे हैं। तो सरकार ने रक्षाबंधन से ठीक पहले यह बहुत बड़ा ऐलान, जहां खुशियों के त्यौहार में सरकार ने एक और बड़ा ऐलान रसोइयों के लिए कर दिया है। तो इस विषय पर सरकार के इस महत्वपूर्ण फैसले पर आप अपनी क्या राय रखते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इसी तरह की नई लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।